सोशेल मीडिया अने डिजिटल युग मा आजे पन नौरात्री दर्मियान लोको रामलीलाना मंचन ने पसंद करी रहा छे सुरशेहर मा व्रिंदावन्थी 33 जिटला कलाकारो सुरत खाते रामलीला मंचन करवा माटे आविया छे वर्षोथी 44 आवेल परंपरा मुजब आजे पन आ रामलीला मंचन मा कोई पन महिला शामिल थती न थी तमाम पात्र आजे पन पुरुष कलाकार द्वारा भजवा मा आवता होई छे मोबाईल युग मा आजे पन लोको रामलीलाने जोवानू पसंद करी रहा छे सुरशहर ना वेशुविस्तार मा रामलीला मैदान मा योजाईली रामलीला जोवा माटे मोटी संख्या मा लोको उम्टी रहा छे आ कलाकार रामलीला उपरांत कृष्न लीला पन वर्ष दर्मियान करता होई छे जेनाकार ने तेमनी आजीवी का पन चाले छे अने तेओ परमपरा अने भारतिय संस्कृती ने पन जीवीतर आखी रहा छे आ तेत्रिस कलाकारो मा सुथी वदारे भणनार रामलीला मा रावनी भूमी का भजवनार मेनी डिगरी धरावे छे जेरे भगवान रामनी भूमी का भजवनार हाल संस्कृत मा बीए मा त्रीजा वर्ष मा भ्यास करे छे सौथी महत्वनी वाद छे के परमपरा गत रीते जे रामलीला आजे भजवामा आवे छे तेमा आजे पन महिलाओने स्थान आपवामा आउतु नथी जेती मा सीतानी भूमी का पन पूरुस द्वारा भजवामा आवे छे सूरत खाते आयोजित रामलीला महत्सो मा सीतानी भूमी का भजवनार पात्र दोरन आट मा भणी रहो छे आने सीतानी भूमी का भजो आमाटे तेने आवास थी लई तमाम प्रकार नी प्रेक्टिस महीना उसुदी करी छे मैं राम लीला में स्री राम जी का ही अवने कर रहा हूँ और ये मेरा स्ववाग है जो कि मुझे राम का अवने मिल रहा है मेरा नाम माधव है माधव सर्मा मुझे इवरंदावन में माधव ठाकुर जी के नाम से जानते हैं लोगा क्योंकि मैं राज़ीला में कृष्ण जी का और राम लीला में राम जी का आवने करता हूँ और मैं थर्डियर में हूँ बिये थर्डियर में संस्कित से मैं पढ़ रहा हूँ और ये जो राम लीला है ये वड़ी ही ठाकुर जी की ऐसी लीला है कि राम के रूप में भगवान ने ये बताया है कि एक पिता के पुत्र का क्या मोहना चाहिए, कैसे रहना चाहिए या एक पुत्र को पिता के लिए कैसे रहना चाहिए एक मा को पुत्र के लिए कैसे रहना चाहिए एक पुत्र को मा के लिए कैसे रहना चाहिए आधी आधी भी हमारा नाम बोला है और हम सीता जी का अबने करते हैं और सीता जी का अबने करने से पहले दो-चार बात हैं जो कोछ ध्यान रखनी पड़ती हैं जैसे कि ठाकुर जी के प्रती बाव रखना है जैसा रॉल रखते हैं वैसा ही अपने के द्वारा भाप भी होना चाहिए अपके अंदर तभी अपने करने का अनंद आता है यही सबसे जरूरी बात है जी रखकुल बुसंदो करन मेरे जीवन प्राण दासी की विंती सुने दीन बंदु बगवान कि अभी तो हिंदी संस्कृत सभी बिसे पढ़ते हैं अपने जो भी है किलास में उन्हीं को पढ़ते हैं जी है अबने के हिसाब से हमको अब आज भी अपनी चेंज करनी पढ़ती है जैसे अपने होगा वैसे ही आवाज भी होगी कि आये हम ब्रन्नावन से सभी और ये कलाकार भी हमारे सारे ब्रज के ही हैं और ये चलनवी जो है आचार लोगों की परंपरा कई हज्जार वर्स पहले ये परंपरा आरम्म हो गई थी ये कलाकार सारे ब्रज से आये हुए हैं और यहां सूरत में हम प्रत्यक वर्स ये हमारी आदर्श रामलीला कमेटी ट्रश्ट जो है सूरत ये सभी यहां प्रत्यक वर्स ठाकुर्जी का आयोजन उत्सव करते हैं रामायन हम लोग तुलसी कृत रामायन के आधार पर ही ये अपने रामलीला प्रस्तुत करते दर्शन कराते हैं कि ओटमने नव रश है कि नौ रशों का प्रवेश है मैं हाश יवए वीर रशवी है करउना रश है सभी रस इसमें और वैसे यह कुई शाधारण नहीं है नाम रूप लीला धाम जहां भी ठाकुर्जी की लीला होती है नाम तो लिया ही जाता है ठाकुर्जी का रूप का दर्शन होता है नाम रूप लीला का दर्शन होता है और जहां पर ठाकुर्जी जाते है माधाम अपने आप हो जाता है